हेलो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में हम बात करेंगे transformer protection के बारे में। Transformer protection एक electricalquestion होता है जो कि interview में पूछा जाता है किसी भी interview में। और अगर आप किसी भी electrical इंडस्ट्रियल में काम कर रहे हैं तो आपको ये transformer protection के बारे में जानना ज़रूरी हो जाता है। इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो transformer होता क्या है। फ्रेंड, जो transformer होता है ये एक स्टैटिक डिवाइस होता है जो कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन system में यूज़ किया जाता है। इसके ज़रिए हम क्या करते हैं, हमारा रिक्वायरमेंट के हिसाब से transformer जो वोल्टेज होता है वोल्टेज को स्टेप अप और step up down step down कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग फ्रीक्वेंसी। मतलब फ्रीक्वेंसी को चेंज ना करके हम transformer वोल्टेज को जो हमारा रिक्वायरमेंट वोल्टेज होता है इनपुट से आउटपुट को जो आता है हम उसको स्टेप अप या स्टेप डाउन कर सकते हैं। Transformer जैसे कि मैं पहले से बताया आपको स्टैटिक डिवाइस होता है, इसका अंदर कोई भी मूवेबल पार्ट नहीं होता है। ये actually Faraday's laws of electromagnetic induction का म्यूचुअल इंडक्शन जो लॉ होता है उसके हिसाब से काम करता है। जैसे कि मैं आपको बताया कि transformer में कोई मूवेबल पार्ट नहीं होता है, इसके लिए इस जो transformer में जो लॉसेस भी रहता है वो सिर्फ सिर्फ कांस्टेंट लॉसेस रहता है और कोर लॉसेस जो होता है तो कांस्टेंट लॉसेस के अंदर जाता है, जिसमें से हमारा Hysteresis और Eddy current losses भी रहता है और हमारा कॉपर लॉसेस भी रहता है। इस सब के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दिया हूँ, आप वहाँ से देख लीजिए। तो चलिए अभी हम चलते हैं transformer protection के बारे में बात करने के लिए। फ्रेंड, जो transformer होता है वो मोस्ट एक्सपेंसिव और क्रिटिकल इक्विपमेंट होता है, कंपोनेंट होता है किसी भी डिस्ट्रीब्यूशन system के लिए। ये एक इनक्लोज्ड system होता है, स्टैटिक डिवाइस होता है जो कि ऑयल का अंदर ड्रेंच होकर मतलब डुबा होकर इसके अंदर जो fault होता है वो बहुत ही लिमिटेड होता है, लेकिन जो भी fault इसमें होता है वो बहुत ही डेंजरस होता है। इसका जो रिपेयरिंग और रिप्लेसमेंट टाइमिंग होता है वो बहुत लार्ज होता है। अगर हमारा रिप्लेसमेंट एंड रिपेयरिंग टाइम ज़्यादा होगा जिसमें हमारा ब्रेकडाउन टाइम भी बढ़ जाएगा। अगर ब्रेकडाउन टाइम बढ़ जाएगा तो ये हमारा इंडस्ट्रियल में प्रोडक्शन हैम्पर करेगा। तो हमको ये करना है कि transformer का जो रिप्लेसमेंट और रिपेयरिंग काम को ज़्यादा से ज़्यादा मिनिमाइज़ करना है। इसके लिए हमको transformer protection का ज़रूरत होता है। तो transformer protection जो होता है इसका जो fault आता है वो मेनली दो टाइप का रहता है। एक होता है एक्सटर्नल fault एंड सेकेंड होता है इंटरनल fault. Transformer का जो एक्सटर्नल fault होता है उसको मिनिमाइज और क्लियर करने के लिए हम एक कॉम्प्लेक्स relay system को यूज़ करते हैं जो कि हमारा बहुत शॉर्ट टाइम में हो जाता है। किसी भी पावर transformer में जो इंटरनल fault होता है वो मेनली बेस्ड होता है सेंसर एंड मेजरमेंट system से। उसके बारे में चलिए बात करते हैं। जो हमारा transformer protection system रहता है वो एक्चुअली अलग-अलग transformer के लिए उसका अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग होता है। जैसे कि हमारा कैटेगरी वन में आएगा सिंगल फेज पाँच से फाइव हंड्रेड के वी में आएगा और थ्री फेज आएगा पंद्रह से फाइव हंड्रेड के वी में, ठीक है। और जो कैटेगरी टू होगा वो आएगा फाइव हंड्रेड वन से sixteen hundred sixty seven and जो थ्री फेज होगा उसका फाइव हंड्रेड वन से फाइव थाउजेंड के वी तक।
वैसे ही जो हमारा कैटेगरी थ्री आएगा वो आएगा 1668 के वी एस से टेन थाउजेंड के वी तक, और थ्री फेज में 5001 से लेके थर्टी थाउजेंड के वी तक आएगा। उसी हिसाब से अगर हमारा कैटेगरी फोर की बात करें तो वो एबव टेन थाउजेंड होगा और थ्री फेज में वो एबव थर्टी थाउजेंड होगा। फ्रेंड्स, जो transformer अंडर 500 के वी होता है वो कैटेगरी वन में आता है, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम फ्यूज की यूज करते हैं। और जो transformer कैटेगरी टू में आता है और वो वन थाउजेंड के वी तक आता है, उसको प्रोटेक्शन के लिए हम मीडियम वोल्टेज सर्किट ब्रेकर को यूज़ करते हैं। उसके बाद जो हमारा transformer कैटेगरी थ्री एंड फोर में आता है जो कि अप टू टेन एम वी तक होता है, उसका प्रोटेक्शन के लिए हम Differential Relay को यूज़ करते हैं, जिसमें हमारा Buchholz Relay और शटडाउन प्रेशर Relay भी ऐसा है। जो common types of transformer protection को हम यूज़ करते हैं वो मेनली सिक्स टाइप का transformer protection को हम यूज़ करते हैं मेनली इंडस्ट्रियल में। जो होता है कि एक नंबर आता है हमारा over heating protection, and second one हो जाए है over current protection, third differential protection of transformer, fourth earth fault protection, five Buchholz relay protection and six जो लास्ट वन होता है हमारा Over-fluxing protection. ये सारी protection system को हम transformer protection के लिए यूज करते हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे। वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है तो इसके सारे डिटेल्स और इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप वहाँ से एक एक का चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब जरूर कीजिए।